जो कहती है कि रिजेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लाइफ में and if you want to be an actor the first thing you need to learn is to handle rejection, be okay with it, because her role में हर चीज में आप फिट नहीं हो सकते। पर वो बिलीव करती है कि चाहे उन्हें कितना भी टफ कैरेक्टर क्यों ना मिले, वो हर चीज को पॉसिबल करने की कोशिश करती है। वो है हमारी और आपकी फेवरेट katha ankahee शो के लीड एक्ट्रेस aditi sharma. कैसे एक नॉन एक्टिंग बैकग्राउंड की लड़की टीवी इंडस्ट्री का एक पॉपुलर फेस बन गई, उन्हें किन किन मुश्किलों का सामना करना पड़ा और आखिर क्यों अदिति कहती है कि उन्हें एक समय के लिए परफ्यूम तक बेचना पड़ा था। अदिति की लाइफ से जुड़ी इसी तरह की अनकही और अनसुनी स्टोरी मैं Ayesha आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखना। aditi sharma का जन्म चौबीस अगस्त उन्नीस सौ तिरासी को अमृतसर पंजाब में हुआ था, पर उनका पालन पोषण लखनऊ से हुआ है। उन्होंने अपनी schooling city Montessori school Lucknow से करी और फिर श्री वेंकटेश्वरा कॉलेज दिल्ली से उन्होंने आगे की पढ़ाई कंप्लीट करी। अदिति को बचपन से ही एक्टिंग में इंटरेस्ट था। दरअसल जब वो छोटी थी तब एक बार अमिताभ बच्चन की फिल्म की शूटिंग हो रही थी और वो भी अपनी फैमिली के साथ वहां देखने गई थी, लेकिन उस टाइम तो उन्हें ये सब देखने में इंटरेस्ट आ रहा था। पर एक बार फिर जब शाहरुख खान किसी फिल्म की शूटिंग लखनऊ में कर रहे थे तब उन्हें भी एक्ट्रेस बनने का क्रेज चढ़ गया था, लेकिन वो एक नॉन एक्टिंग बैकग्राउंड से बिलोंग करती थी, जिस वजह से उन्होंने किसी को कुछ भी नहीं कहा। पर जब वो अपना कॉलेज करने दिल्ली आई तो उन्होंने थिएटर ज्वाइन कर लिया और दो साल सीखने के बाद उन्होंने ऑडिशन देना स्टार्ट किया। उनका कहना था कि कॉलेज के दौरान ही उन्होंने अपने पॉकेट मनी के लिए एक कंपनी में काम करा था, जहां उन्हें ब्लू कलर की साड़ी पहनकर बाहर लोगों को परफ्यूम बेचना पड़ता था और उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों बतानी पड़ती थी। उस टाइम तो वो बहुत प्रिटी लगती थी, बट उस कंपनी में सैलरी बहुत कम मिलती थी, इसलिए उन्होंने दूसरी कंपनी ज्वाइन कर ली थी जिसकी पेमेंट अठारह हजार रूपए थी और वो सारे पैसे खुद के स्किल को डेवलप करने में लगा देती थी। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत साल दो हज़ार चार में इंडिया बेस्ट सिने स्टार की खोज से करी थी, जो जी टीवी पर प्रीमियर होता था और उसमें श्रद्धा आर्या, अंकिता लोखंडे और दिव्यांका त्रिपाठी जैसे कई स्टार मौजूद थे। पर अपनी कॉन्फिडेंट और स्किल की वजह से वो इस शो की विनर रही और उन्होंने Tata Sky, Domino's Pizza, Colgate, Fair and Lovely, Parachute Oil, Stay Free, Dabur Honey, Bank of India और रिलायंस जैसे कई ब्रांड के साथ काम करा, जिसमें डोमिनोज पिज्जा वाला एड उनके करियर का बिग ब्रेक साबित हुआ और उन्हें साल दो हज़ार पंद्रह से दो हज़ार सत्रह तक एन टीवी के शो गंगा में गंगा शुक्ला के लिए अप्रोच कर लिया गया, जो एक लीड रोल था। और ये शो उस टाइम पर इतना हिट हुआ कि अदिति गंगा के नाम से घर घर फेमस हो गई और उन्हें गंगा का कैरेक्टर प्ले करने के लिए इंडियन टेलीविजन एकेडमी अवार्ड्स भी मिला। इसके बाद उन्होंने कलर्स टीवी के रोमांटिक ड्रामा शो सिलसिला बदलते रिश्तों का में डॉक्टर मौली और अब संजोय वाधवा की बनी शो katha ankahee में कथा का किरदार निभा रही है, जो एक तुर्की सीरीज अरेबियन नाइट्स का रीमेक है। इसमें कथा एक ऐसी लेडी है जो अकेले अपने बेटे को पालती है और जितने भी प्रॉब्लम्स आते हैं उसमें वो अकेले बहुत स्ट्रांग और कॉन्फिडेंट के साथ फाइट करती है। अदिति ने टीवी शोज के अलावा कुछ हिंदी, तेलुगु और पंजाबी मूवीज में काम करा है और एज अ गेस्ट वो कई सारे शो में नजर आई है। अदिति का कहना है कि उन्हें डांस करना और म्यूजिक सुनना काफी पसंद है और जब भी वो कोई मूवी वॉच करती है तो उस कैरेक्टर को खुद में ढाल लेती है और उस फीलिंग को एब्सॉर्ब करती है। उनका मानना है कि ऐसा करने से उन्हें अपने फ्यूचर कैरेक्टर के लिए बहुत हेल्प मिलती है और वो कुछ ना कुछ ऐसा करने से सीखती जरूर है। वेल, बात करी जाए अदिति की फैमिली की तो उनके घर में उनके पेरेंट्स के अलावा उनका एक भाई और उनकी दो बहन है और अदिति इन सबकी लाडली है। बट फिलहाल वो अभी मैरिड है, जिन्होंने अपने long time boyfriend Sarwar Ahuja से शादी कर ली है, जो प्रोफेशन से एक एक्टर है और उन्होंने साथ में इंडिया बेस्ट सिने स्टार की खोज को जीता था और साथ में टीवी शो गंगा में काम करा था। जब एक इंटरव्यू में अदिति से पूछा गया कि आप अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को कैसे मैनेज करते हैं, क्या आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, तब अदिति ने कहा कि मुश्किलें हर किसी को आती है, अब आप रोने बैठ जाओ और बोलो कि सब कुछ ठीक हो जाए तो ऐसा नहीं होता है। आपको खुद ही प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढना पड़ता है और खुद ही सॉल्व करना पड़ता है। और पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ हर किसी की होती है, भले ही हम दोनों इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं, जिस वजह से एक दूसरे को कम टाइम दे पाते हैं, पर हम दोनों खुश हैं कि हमारे बीच कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं है और एक दूसरे पर बिलीव करते हैं और हम दोनों ही एक दूसरे को सपोर्ट भी करते हैं ताकि हम अपनी जर्नी को एक अच्छा टर्न दे पाए। तो ये थी एक प्यारी सी लाइफ जर्नी aditi sharma के ऊपर। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और अगर आप इसी तरह के वीडियो देखना पसंद करते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारी फैमिली के साथ कनेक्ट ज़रूर रहें।